हेलो गाइस, जैसे श्रेयांश स्वागत करता हूं आप सभी का Testpaperlive Classes के अंदर। और गाइस जैसे कि यार अपन लोग टॉपिक वाइज क्वेश्चंस कर रहे हैं, तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है Clinical Hematology. Clinical Hematology जितना भी आप हेमेटोलॉजी लैब्स के अंदर काम करते हो उससे रिलेटेड आपको क्वेश्चन मिलेंगे, उसमें कैसे डील करी जाती है, कैसे क्या क्या चीज़ें काम में आती हैं। अपन आज बेसिक करेंगे कि भाई बेसिक बेसिक चीज़ें आपकी क्या क्या यूज़ करते हो, कैसे कैसे करते हो, ठीक है। और जो इसके बाद जो अपन क्लास करेंगे उसके अंदर अपन इससे जो फर्दर चीज़ें मतलब इनसे डिराइव्ड होके जो टेस्ट आते हैं उनके बारे में बात करेंगे, ठीक है। तो good evening to all of you, जितने लोग यहाँ पर जुड़ चुके हैं सभी को है गुड इवनिंग। फटाफट से सभी लोग यार क्लास के अंदर ऐड हो जाओ, जितने लोग नहीं हुए हैं सबको नोटिफिकेशन मिल गया होगा छः बजे का। और जिन लोगों ने अभी तक नोटिफिकेशन बेल को ऑन नहीं किया है ऑन कर लेना। रेगुलर यार छः बजे आपको क्लासेस होती हैं आपके लिए, आपके लिए बहुत हेल्पफुल है, ठीक है। तो ऐसे ही तैयारी करते रहो। और यार क्या है ना कि आप लोग जब तैयारी करते रहोगे तो गवर्नमेंट भी यार देखो आप तैयारी कर रहे हो तो वेस्ट तो होगी नहीं, तो आपके लिए जल्दी ही यार एम्स की वैकेंसी आएंगी सेंट्रल की, है ना, आठ सौ तिरसठ पोस्ट आएंगी आपके लिए, जल्दी ही आएंगी। उसके बारे में भी आपके इसी ऐप इसी प्लेटफॉर्म के ऊपर आपके साथ मैं शेयर करूंगा वो इन्फॉर्मेशन पूरी की पूरी। तो आप लोग बस जुड़े रहो, साथ में मेहनत करते रहो, क्योंकि यार जब भी सेंट्रल की वैकेंसी आती है तो फटाफट से फॉर्म भरे जाते हैं, फटाफट से आपका सिलेक्शन हो जाता है, तो उसके बीच में टाइम कम रहता है। तो तैयारी करते रहना सभी लोग अच्छे से, रेगुलर छः बजे क्लासेस लेते रहो और पढ़ते रहो, ठीक है। Good evening to all of you, जितने लोग अभी जुड़े हैं गुड इवनिंग। सभी लोग क्लास को जल्दी से शेयर कर दो और लाइक कर दो, है ना। चलते हैं अपने आज के पहले क्वेश्चन पे। यहाँ पर अपने क्या है हेमेटोलॉजी के क्वेश्चन आ रहे हैं, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है what is the full form of EDTA। बहुत ही बेसिक क्वेश्चन से शुरू करेंगे। बिल्कुल कब तक आएगी बता दूंगा यार सब कुछ यहाँ पर, अभी तो वो बेसिक सिर्फ इंफॉर्मेशन लीक है, लेकिन आपको जैसे ही पूरा पूरा का पूरा इंफॉर्मेशन बताऊंगा यार सब कुछ एक एक के साथ, है ना, वो आपको मिल जाएगा यहाँ पर टेस्ट पेपर लाइव के इस चैनल के ऊपर मिल जाएगा, वेबसाइट पे मिल जाएगा, टेलीग्राम पे, ठीक है। तो वो चीज़ें सारी मिलेंगी, ठीक है। यहाँ पर पास बेसिक सा क्वेश्चन आपसे पूछा जा रहा है, what is the full form of EDTA। Favourite question है, क्योंकि जितना भी आपका अगर Clinical Hematology की बात करो तो आपका फेवरेट क्वेश्चन में से एक है कि ईडीटीए की फुल फॉर्म पता होना चाहिए, ठीक है। जो थोड़ा बहुत भी पढ़ के आया होगा उसको पता होगी ethylene diamine tetra acetic acid. अब यहाँ पर आपका पहला option ethylene diamine tetra acetic acid, हाँ पहला ही ऑप्शन आपका सही है। दूसरे के अंदर क्या दिक्कत है, इथाइलिन डाइटॉक्सो और इथाइलिन डाई ट्राई, वो जो भी आपका आपको एरर मिलेगा, ठीक है। तो यहाँ पर इथाइलिन डायमाइन तो सही लिखा था, डाई टेट्रा कर दिया यहाँ पर, डायमाइन तो लिखा ही नहीं, ठीक है। उस चीज को मेंशन, देखो इन क्वेश्चंस को पता है शॉर्ट करने का सबसे क्या अच्छा तरीका होता है, क्वेश्चन पढ़ा, मन के अंदर आपने सोच लिया कि ईडीटीए की फुल फॉर्म क्या है।
ठीक है, क्वेश्चन नंबर मेंशन करने से क्या मतलब है आपके लिए, तो वो हर एक क्वेश्चन फ्रेश होगा ना, तो आप उस चीज़ को ही देखें। ठीक है, यहाँ पर चलते हैं, फर्स्ट ऑप्शन बहुत आसान सा क्वेश्चन था। अगला क्वेश्चन यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है what are the function of anticoagulant agent. आपका फंक्शन क्या है एंटीकोगुलेंट एजेंट का। ठीक है, अब आपने एंटीकोगुलेंट यूज कर लिया तो एंटीकोगुलेंट का फंक्शन क्या होता है, और जो ईडीटीए वाइल होती है वो कैसी होती है, पर्पल कलर की होती है। ठीक है, ब्लू कलर की होगी नहीं तो पर्पल कलर की होगी, तो डार्क लेवेंडर ब्लू कलर होता है आपका। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है what is the function of anticoagulant. Badri answer कर रहे हैं ए, बाकी सब आंसर सी कर रहे हैं। ठीक है, बहुत बढ़िया। यहाँ पर आपसे पूछा जाए एंटीकोगुलेंट, एंटीकोगुलेंट, एंटी का मीन्स क्या है, रोकेगा कोगुलेशन को। ठीक है, अब यहाँ पर एंटीकोगुलेंट का मेजर फंक्शन तो यही है, लेकिन ये क्या करता है, prevention of a cell morphology. जो भी आपकी सेल मॉर्फोलॉजी थी उसको क्या करेगा, प्रिवेंट करेगा। दूसरा प्रिवेंट क्लॉटिंग, जो भी आपका ब्लड क्लॉट होने वाला था उसको क्लॉट करेगा। सपोज जैसे आपने क्या करा, ये आपका ईडीटीए कंटेनर था, ईडीटीए के अंदर ब्लड ले लिया, ईडीटीए। अब ईडीटीए के अंदर आप ब्लड लेते हो तो आप किस चीज़ से निश्चिंत हो जाते हो भाई कि यार जो भी आपकी आरबीसीज थी, जो भी आपकी सेल थी, डब्ल्यूबीसी थी, प्लेटलेट्स थी, वो सारी की सारी आपका कुछ टाइम तक सही रहेंगी, क्योंकि जब तक वो असर करेगा तब तक वो सही रहेगी, और उसके साथ साथ इसमें क्लॉटिंग नहीं होती है। तो मेजॉरिटी ऑफ का काम क्या होता है भाई, मेजॉरिटी ऑफ इसलिए बोल रहा हूँ, कुछ एंटीकोगुलेंट ऐसे भी होंगे जो इसके अगेंस्ट काम कर रहे होंगे, लेकिन वो बहुत कम इन नंबर होते हैं, और जितने होते हैं आपके प्रिवेंट ज़्यादा करते हैं क्लॉटिंग वगैरह को। ठीक है, तो यहाँ पर क्या आ रहा है, प्रिवेंट सेल मॉर्फोलॉजी और प्रिवेंट क्लॉटिंग, तो दोनों ऑप्शन किसमें सही आ रहे हैं, ऑप्शन सी। तो सी क्या होगा, बिल्कुल सही आंसर होगा। ठीक है, ये चीज समझ में आ गई। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, अच्छा सवाल है ये, फिब्रिन, यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, fibrin with a blood cell. Fibrin किसके साथ है, ब्लड सेल के साथ है, with and with entrapped, entrapped मतलब उसके अंदर फंसता है, constituent of a comprise a. अब वो दोनों मिलके फिब्रिन और जो आपकी सेल्स हैं, जो जो आपकी फिब्रिन है और ब्लड सेल्स हैं, एक साथ एंट्रैप्ड हो गई, तो वो क्या बनाएंगी, वो क्या बनाएंगी, वो क्लॉट बनाएगा, वो एंटीकोगुलेंट बनाएगा, प्लेटलेट्स बनाएगा, या सबका सब बनाएगा। जिसको नहीं समझ में आ रहा है, देखो चीज़ें आपके लिए हिंदी में भी अवेलेबल हैं, इंग्लिश में भी अवेलेबल हैं। उड़ीसा की वैकेंसी का भी वीडियो बनाया था ना, तो आप वहाँ पर भी देख सकते हैं, उस चीज़ के लिए भी मैं आपको बता रहा था।
क्योंकि उसकी वेबसाइट में मैंने उस वीडियो में बताई थी, तो आपको वहाँ से वेबसाइट पे जाके भी आप सर्च कर पाओगे, इजीली ट्रैक कर पाओगे। देखो यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, fibrin with a blood cell. देखो आप समझो यहाँ पर फिब्रिन अगर ब्लड सेल, फिब्रिन क्या है भाई आपके ऐसे प्रोटीन फाइबर है, है ना। Fibrin with a blood cell with entrapped constituent comprise है। अब वो क्या बनाते हैं, देखो यहाँ पर काफ़ी सारे लोगों ने आंसर डी किया है, कुछ ने सी किया है, काजल ने आंसर ए किया है, अनीता ने ए किया है, है ना, और बाकी कुछ लोगों ने आंसर ए किया है। अब देखो अगर ऐसे ये फिब्रिन था, ठीक, इसमें अगर आपकी ब्लड सेल ऐसे करके एंट्रैप्ड होती हैं, एंट्रैप्ड मतलब फंसती है, ठीक, तो ये सब क्या बनाएंगी, ये बनाएंगी क्लॉट। क्लॉट एंटीकोगुलेंट थोड़े ना ऐसा होता है, एंटीकोगुलेंट तो केमिकल है, तो एंटीकोगुलेंट ऐसे ही कट गया, प्लेटलेट्स, प्लेटलेट्स खुद की एक सेल बना रही है। तो आपसे क्या पूछा जा रहा है, क्लॉट कैसे बन रहा है। अब क्लॉट कैसे बनता है अगर आपसे पूछ ले कोई सीधे सीधे तो आप बता दोगे फिब्रिन और काफ़ी सारी सेल्स आके एक मैश लाइक स्ट्रक्चर बनेगा, मैश लाइक स्ट्रक्चर के अंदर सेल फंसती जाएगी और ब्लड जो होगा वो स्टॉप हो जाएगा। ठीक है, यहाँ पर बिल्कुल जो ये चीज़ है आपको यहाँ पर क्या बन रहा है, क्लॉट बन रहा है, तो बाकी एंटीकोगुलेंट नहीं बनेगा, प्लेटलेट नहीं बनेगा, ऑल देख के कंफ्यूज मत हुआ करो। ठीक है, तो ये चीज़ समझ में आ गई। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, जो आपका अगला सवाल है यहाँ पर ये पूछा जा रहा है, name the important constituent of RBC. अब आपसे पूछा जा रहा है आरबीसी के अंदर का इंपॉर्टेंट कॉन्स्टिट्यूएंट कौन सा होता है। ठीक है, तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है पहला option plasma, second option haemoglobin, third option is platelets या fourth option is all of these. ठीक है, यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, आरबीसी का मेन कॉन्स्टिट्यूएंट। आरबीसी है आपकी, आरबीसी के अंदर क्या होगा भाई, आरबीसी के अंदर मेन कंपोनेंट है आपका हीमोग्लोबिन। हीमोग्लोबिन जो है भैया ऑक्सीजन से बाइंड कर रहा है, CO2 के साथ बाइंड करके CO2 को बॉडी से आउट करता है और ऑक्सीजन को इन करता है। यही काम है बेसिकली, लंग से ऑक्सीजन ले जा रहा है, आउट कर रहा है CO2 से, तो मेजर फंक्शन क्या हो रहा है, हीमोग्लोबिन। यहाँ पर बाकी ऑप्शन देखोगे प्लाज्मा, प्लाज्मा के अंदर आरबीसी मिक्स है, हीमोग्लोबिन तो हो ही गया। ऑप्शन बचता है प्लेटलेट, प्लेटलेट्स खुद एक सेल है तो वो आरबीसी का कोई पार्ट नहीं है, तो ऑल ऑफ दीज नहीं होगा, तो आंसर क्या होगा, हीमोग्लोबिन। ठीक है, ये चीज़ समझ में आई आपको।
ठीक, यहाँ पर चलें अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल जो आपसे पूछा जा रहा है वो क्या पूछा जा रहा है, state the important function of haemoglobin. अब यहाँ पर आपसे पूछ लिया गया कि हीमोग्लोबिन का इंपॉर्टेंट फंक्शन क्या है, हीमोग्लोबिन का फंक्शन क्या है, जैसा कि अभी मैं बता ही रहा था। तो फटाफट से आंसर करो, transportation of a C O two from lungs via part of a body, ठीक है, transportation of oxygen, O two है ये, oxygen from the lungs, lungs से by a various part of a body, building of a cell, repairing of a cell. यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है, बहुत ही बेसिक सा सवाल पूछा जा रहा है कि फंक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन क्या है। ये सारे के सारे सवाल जो पूछे जा रहे हैं आपके वैकेंसी के अंदर, देखो ये सवाल पूछे गए। Clinical Hematology के क्वेश्चन बहुत अच्छे से आते हैं, आपका जो पेपर होता है उसके अंदर चाहे सेंट्रल का हो चाहे स्टेट का हो, दोनों के अंदर Clinical Hematology से क्वेश्चन आएगा ही। आंख बंद करके मान लेना कि सवाल आना ही है। बाकी चाहे वो माइक्रोबायोलॉजी से दे नहीं दे, फंगस से दे नहीं दे, वो उसकी मर्जी, लेकिन यहाँ से हंड्रेड परसेंट क्वेश्चन आएगा। तो ये क्लासेस आपके लिए बहुत इंपॉर्टेंट हो जाएंगी, सारा कंडेंस मटेरियल मिल रहा है एक जगह पर, तो वो चीज़ें आप देखते रहो, रेगुलरली देखोगे तो चीज़ें सीख पाओगे। और वैसे भी स्टेट की या पर सेंट्रल की वैकेंसी तो आपकी देखो एम्स की मैं बता ही रहा हूँ आपको, एट सिक्सटी थ्री पोस्ट आपकी लगभग है ना कुछ टेक्नीशियन की आने वाली है टोटल, ठीक है। तो उसके अंदर क्या होगा कि सारी पोस्टेज आएंगी। अब जब सारी पोस्ट आएंगी तो वो कहाँ जाएगी भाई, सेंट्रल की इतनी सारी पोस्ट जो रेगुलरली पढ़ते आ रहे हो ना, जो रेगुलरली पढ़ रहे हैं उनका सिलेक्शन आसानी से हो जाएगा, जो रेगुलर नहीं पढ़ रहे उनका सिलेक्शन होने में दिक्कत होगी, ठीक है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है फंक्शन ऑफ हीमोग्लोबिन, बहुत बढ़िया है, सब लोग जो बता रहे हो बहुत बढ़िया। यहाँ पर क्या हो रहा है, transport of oxygen from lungs by various part of a body, है ना, to various part of a body. अब ये सवाल देखो था आसान, ये सवाल था बहुत आसान। यहाँ पर काफ़ी सारे बच्चों ने पेपर दिए, मैं भी बहुत सारे बच्चों से काउंसलिंग के टाइम पे मिलता हूँ या जब भी बात होती है तो वो पता है ऐसे सवाल गलत करी आते हैं। क्यों? क्योंकि वो लोग है ना ये स्टेटमेंट जब पढ़ने लगते हैं ना तो वहां पर मेंटल प्रेशर एक बहुत ज़्यादा फैक्टर अफेक्ट करता है, जो कि आसान क्वेश्चन को हार्ड बनाने का काम करता है। तो ये क्वेश्चन जब आप लोग बार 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 क्लासेस देखोगे या बार बार करोगे तो ये चीज़ें आपकी आएंगी। अरे सब कुछ बताऊंगा, खैर सिलेबस का भी उन्होंने लीक नहीं किया है, लेकिन हाँ जो पोस्ट वगैरह का था तो लोगों के मतलब कि एम्स तक टर्म्स हैं तो वो लोग बता देते हैं हमें, लेकिन अभी सिलेबस वगैरह का सब कुछ आएगा, सब कुछ बताएंगे आपको, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा था तो ये बिल्कुल सही होगा। मैं जो बता रहा था प्रेशर हैंडलिंग, तो चीज़ों को आसानी से पढ़ो बिल्कुल, तो क्या होगा आसानी से आंसर कर पाओगे। नहीं सवाल आसान होता है, लेकिन वही मैं पूछ लूँ कि साठ मिनट के अंदर सौ सवाल करने हैं, तो साठ मिनट के अंदर जब सौ सवाल करने होंगे तो आप लोग कंफ्यूज हो जाओगे जल्दी जल्दी पढ़ने में। तो ऐसी चीज़ें जब बार बार पढ़ते रहोगे तो आसानी से कर पाओगे, ठीक है। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है, one gram of haemoglobin contain approximately एक ग्राम हीमोग्लोबिन भैया कितना कंटेन करता है अप्रोक्सीमेटली? ऑक्सीजन ही पूछ रहा है क्योंकि वहां पर तो लिखा नहीं उसने, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है 1.1 ml of oxygen, 1.89 ml of oxygen, 1.99 ml of oxygen या 1.34 ml ऑफ ऑक्सीजन। तो ग्रुप फाइव में कितने नंबर थे मिनिमम लाना, मतलब जिसका सिलेक्शन हुआ है उसके कितने नंबर हैं? एमपी वालों, जितने एमपी वाले हैं कुछ मेरे को बता दें थोड़ा सा कि यहाँ पर आप बिल्कुल जो DMLT पॉइंट पूछ रहे हैं वही मैं पूछ रहा हूँ कि सिलेक्शन कितने नंबर पे हो रहा था, क्योंकि देखो यहाँ पर क्या है, ये अपनी कम्युनिटी है, जब सब लोग आते हैं यहाँ पर बहुत बढ़िया है, जितने लोग आप सब आते हो, मैं काफ़ी लोगों के नाम ले लेता हूँ, काफ़ी के नाम नहीं रहता हूँ, लेकिन जितने हैं सब मेरे को रिमेंबर हैं कि हाँ यार ये लोग आते हैं। वो चीज़ें आप अपन सब शेयर करते हैं तो आप लोगों की भी नॉलेज बढ़ती है, मेरी भी बढ़ती है, है ना। यहाँ पर क्या हो रहा, आपसे पूछा जा रहा था अप्रोक्सीमेटली कंटेंट कितना होता है भैया ऑक्सीजन का, तो ये आपको याद करना पड़ेगा 1.34 ml ऑफ ऑक्सीजन, है ना। ये डेटा आपको बहुत ही याद करना है, पहली बात तो हैशटैग लगा देता हूँ, याद करना है। काफ़ी बार आपको ये डेटा 1.39 ml ऑफ O2 मिल सकता है। दो किताबें मैंने पढ़ी हैं, दोनों के अंदर ये अलग अलग डेटा था, तो मैंने आपको मेंशन कर दिया है, देखो, है ना। अच्छा 70 प्लस पे हो रहा है, ठीक है। तो ये दोनों डेटा आपको मिल सकते हैं, जिसके पास भी ऑप्शन हो उसके हिसाब से टिक करना। देखो मेरा काम है आपको दोनों ऑप्शन सजेस्ट करना, ठीक। तो यहाँ पर 1.34 मिलेगा क्योंकि जितनी भी 2017 से पहले की किताबें हैं उनके अंदर 34 ही है, ठीक है। बाद में ये डेटा थोड़ा सा चेंज हो रखा था, इसलिए आप लोग सीख लेना बस, बाकी 34 ही मिलने के चांसेस ज़्यादा हैं। प्रीवियस में भी 34 ही पूछा था, इसीलिए आपसे 34 ही लिखा हुआ वहाँ पर पूछा गया, ठीक है। Name of the method use for estimation of haemoglobin. UPNHM बिल्कुल सेम सवाल पूछता है जैसे मैं अभी करवा रहा हूँ ना Clinical Hematology के, सेम टू सेम ऐसे ही सवाल आते हैं भाई पेपर में। पूरा का पूरा पेपर अवेलेबल शायद अभी नहीं हुआ होगा, मैंने भी देखा नहीं यार यूपीएनएचएम का पेपर पूरा अवेलेबल है कि नहीं है, क्योंकि अभी तक तो शायद आया नहीं ना आपका पेपर, और हो तो हमारे टेलीग्राम लिंक पे आप डाल दो तो मैं वहाँ से पिक कर लूँगा, बिल्कुल मैं वो पेपर करवा दूंगा, लेकिन वो चीज़ है ना कि वो पेपर शायद है नहीं, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा था name of the method use in estimation of haemoglobin. Haemoglobin estimation के लिए भैया कौन सा मेथड यूज किया जाता है? सहालीज मेथड करते हैं, साइनोमैथ हीमोग्लोबिन मेथड करते हैं, ए एंड बी मतलब दोनों करते हैं, या नन ऑफ दीज, इनमें से कोई नहीं।
बहुत बढ़िया यार, ऐसे ही भौकाल मचाते रहोगे ना तो कोई सी भी वैकेंसी आ जाए, चाहे एम्स रुड़की निकाले, चाहे एम्स दिल्ली निकाले, रांची निकाले, कोई सा भी निकाले भाई, सबका सिलेक्शन ऐसे हो सकता है। देखो थोड़ा सा क्या होगा कि अभी क्या होगा, अपन बेसिक कर रहे हैं, इसके बाद लेवल अप करते जाएंगे अपनी क्लासेस, डोमिनेंटली अपन काम करेंगे ना जब एक ही टॉपिक्स पे, तो वो डोमिनेंटली आप देखो अभी क्या होगा ना, सारे बेसिक सवाल हो गए तो उसके बाद बचता क्या है, आपके जितने भी इंडेसिस वगैरह आते हैं वो सारे, वो फैक्टर कैसा आ रहा है, तो वो सारी चीज़ें पूछी जाती है, उनसे रिलेटेड सब कुछ लेके आएंगे इस बोर्ड पे, ठीक है। तो आप लोग बस ऐसे ही यार सब लोग फटाफट से यार वीडियो लाइक कर दो, अभी तक लाइक नहीं किया है, इतनी बढ़िया गुड न्यूज़ है कि भाई सेंट्रल की वैकेंसी आने वाली है, फटाफट से वीडियो लाइक करो, ठीक है। यहाँ पर क्या हो रहा है, साइनो साइलीज मेथड भी यूज़ करते हो, साइनोमैथ हीमोग्लोबिन मेथड भी यूज़ करते हो, तो A and B is the right answer. अब जिसके पास भी हो अवेलेबल पेपर, टेलीग्राम लिंक पे डाल देना। देखो ऐसा है कि सब्जेक्ट अगर तुम लोग बता दो, मतलब सब्जेक्ट तो देखो बायोकेमिस्ट्री बहुत बड़ा सब्जेक्ट है, बायोकेमिस्ट्री में से भी किस टॉपिक से क्वेश्चन करने हैं चीज़ें देखो कमेंट आप लोग करोगे, आपका सजेशन होता है, हम लोग उसी के हिसाब से क्लास लाते हैं। कोई ऐसा हो जाता है काफ़ी बार कोई फ़ोन करके बोल देता है, जो भी ऐप के सब्सक्रिप्शन में है वो बोल देते हैं, तो हम लोग उसके हिसाब से क्वेश्चन कर देते हैं, ठीक है। तो आप लोग जो कहते हो वही चीज़ें होती हैं, क्योंकि यार देखो मैं अकेले तो पढ़ाने आया नहीं हूँ, जब आप देखोगे तभी तो चीज़ें सही रहेंगी, ठीक है। तो वो चीज़ें जब आपको मज़ा आना चाहिए तो आप जो टॉपिक्स बताओगे वैसे के वैसे कर लेंगे। यहाँ पर चलते हैं अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल पूछा जा रहा है, name the reagent used in a cyanomethemoglobin method. Cyanomethemoglobin method के अंदर कौन सा रिएजेंट यूज किया जाता है? कार्बोहाइड्रेट से करना है, बाकी सब लोग बता देना भाई। अच्छा क्लिनिकल बायोकेमिस्ट्री, मॉलिक्यूलर, सारी बायोकेमिस्ट्री आज ही बता दो एक साथ। सेंट्रल की वैकेंसी में सारे बच्चे अप्लाई कर सकते हो ऑल इंडिया से, और दिल्ली एम्स वाले रिलीज़ करेंगे ये वैकेंसी आपकी, ठीक है। और ऐसे ही भौकाल मचाते रहो भैया, मज़ा आ जाता है, टॉपिक पढ़ाने में मज़ा आता है, ठीक है। क्योंकि देखो मज़ा तब आता है जब सबका आंसर बहुत बढ़िया तरीके से आए, ठीक है। तो ऐसे ही आंसर करते रहा करो, मज़ा आ जाता है यार, है ना। क्यों? क्योंकि क्लास फाइनल क्लास होती है और इतनी बढ़िया क्लास की मज़ा आ जाए। तो यहाँ पर क्या होता है ना, आपका डार्किन्स फ्लूइड यूज़ किया जाता है, कभी भी इसके कंपोजिशन नहीं पूछे हैं, फेरिसाइनाइड वगैरह, ठीक है। अ, क्या होता है ना कि आपका फेरिसाइनाइड जो होता है वो यूज़ करते हैं अपन डार्किन सॉल्यूशन के अंदर, वो तो आपसे कभी नहीं पूछा है, तो अभी भी नहीं पूछेगा, पूछेगा तो उससे भी सवाल ले आएंगे, ठीक। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। अगला सवाल आपसे पूछा जा रहा है normal specific gravity of a blood, range पूछी गई है स्पेसिफिक। अभी तक उन्होंने कुछ भी बाकी उसके बारे में नहीं बताया कि कितना एक्सपीरियंस चाहिए कितना नहीं चाहिए।
स्पेसिफिक ग्रेविटी ऑफ ब्लड, देखो रेंज बोली गई है, रेंज क्या होता है, रेंज के अंदर बीच का डिफरेंस आएगा, और अगर रेंज नहीं पूछी जाएगी तो रेंज का डिफरेंस नहीं आएगा। बहुत बढ़िया, सभी लोग बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हैं। ये देखो यहाँ पर 48 लिखा हुआ है, कभी-कभी आपको 55 भी मिल जाएगा, ठीक है। पुराना पेपर था, कोई स्टेट का ही था, ठीक है, साउथ साइड का था जो भी पेपर था, उसके अंदर ये 48 की रेंज दे रखी थी, तो वो 48 की रेंज रखी है। बाकी ये क्या है, 1.9 से लेकर 1.099 या 1.055 से, बाकी तो कोई ऑप्शन आपका मैच ही नहीं कर रहा है। यहाँ पर ये भले यूरिन की आइसो आपकी लोअर स्पेसिफिक ग्रेविटी से मैच करे, ठीक है, आपको सभी चीज़ों की स्पेसिफिक ग्रेविटी एक जगह मेंशन करके लिख लेना, नहीं इतनी ज़्यादा नहीं होती, 66 मैक्सिमम 70 तक रहती है आपकी, उससे ज़्यादा नहीं होती है, ठीक है। तो आप लोग क्या करो, सबकी स्पेसिफिक ग्रेविटी एक जगह लिख के रख लो। ये ब्लड की हो गई, यूरिन की कितनी होती है, 1.003 से लेकर 1.030, ठीक है। आपकी सी एस एफ की कितनी होती है, 1.003 से लेकर 1.008, ठीक है। तो ये चीज़ें क्या करो आप, दो तीन पूछी जाती हैं आपसे, याद कर लो। नोट्स नहीं, यही के यही क्वेश्चन आपको मिल जाते हैं टेलीग्राम लिंक के ऊपर, जो हमारा टेलीग्राम है उसके ऊपर आपको ये सारे के सारे क्वेश्चंस की पीडीएफ मिल जाती है, ठीक है। यहाँ पर आपसे अगला सवाल पूछा जा रहा है, in Sahli's method the haemoglobin which are not estimated are. अब साहलीज मेथड के अंदर आप कौन सा हीमोग्लोबिन है जो कि एस्टिमेट नहीं कर पाओगे, नॉट एस्टिमेट मतलब कि नहीं निकाल पाओगे। नहीं नहीं यार मुकाम, ये 1.90 तो नहीं रहती है ना, ठीक, वो सही बता रहा था मैं वैसे, 1.060 मिलती है आपको जो पीएच मिलती है, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है साहलीज मेथड हीमोग्लोबिन, जो भी आपसे पूछा जा रहा है साहलीज मेथड हीमोग्लोबिन क्या एस्टिमेट नहीं करता है, तो यहाँ पर आपका आ रहा है carboxy haemoglobin, meth haemoglobin, sulpho haemoglobin, है ना, या ऑल ऑफ these. देखो डिपेंड करता है, जैसे कि अदर स्टेट वाले फिल कर भर सकते हैं, एग्जाम दे सकते हैं, लेकिन उसका क्राइटेरिया डिपेंड करता है ना कि यार कौन सी पोस्ट किस क्राइटेरिया पे आ रही है। अब जैसे जो एमपी के अंदर अभी पोस्ट आई थी, ग्रुप फाइव वाली, उसके अंदर सिर्फ एमपी के पास जिसका रजिस्ट्रेशन है वही वही फिल कर सकते हैं। तो वो चीज़ें आपकी क्या होगी, स्टेट को अलग कर देती हैं, ठीक। लेकिन हाँ, काफ़ी सारी स्टेट्स ऐसी भी हैं जो सभी को बुला लेती हैं कि हाँ हमारे स्टेट के अंदर वैकेंसी है और आप सब लोग ये पेपर दे सकते हो। तो वो डिपेंड करता है कि जो नोटिस आता है ना, जो नोटिफिकेशन आता है, जो मैं पूरा नोटिफिकेशन आपको वीडियोस के अंदर काफ़ी बार बताता हूँ, तो उन नोटिफिकेशन के अंदर लिखा हुआ होता है कि हाँ यार कौन कौन अप्लाई कर सकता है, कैसे कैसे अप्लाई कर सकते हैं, तो वो सारा डिटेल वहाँ आता है। तो जब हम लोग बताते हैं तो वो इन शॉर्ट बताते हैं। काफ़ी बार क्या होता है उसका लिंक हम लोग पूरा का पूरा दे देते हैं, जो लिंक होता है ना, जैसे आपकी पचास साठ पेज की पीडीएफ आती है, तो सारे के सारे लिंक हम लोग अवेलेबल करवाते हैं आपको, हर वीडियो के अंदर मिलता है, ठीक है। ठीक, यहाँ पर चलते हैं अपन। यहाँ पर पूछा जा रहा था आपसे कि क्या नहीं स्टेट कर सकते हो, तो ये जो आपका क्या है सहालीज मेथड है ना, सहालीज मेथड ऑफ हीमोग्लोबिन, ये क्या करता है, ऑक्सी हीमोग्लोबिन, ऑक्सी हीमोग्लोबिन को फाइंड करता है, है ना। अब बाकी सारे नहीं करेगा, ठीक है। तो यहाँ पर कार्बोक्सी हीमोग्लोबिन, मैथ हीमोग्लोबिन, सल्फोनामाइड किसी को भी डिटेक्ट नहीं करेगा, ठीक है। ठीक, चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल की तरफ। एसिड हिमेटिन कन्वर्ट कर रहा है ना, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कॉज ऑफ अनीमिया। अनीमिया की स्पेलिंग दोनों तरीके से लिख सकते हैं। तो यहाँ पर लिखा है कॉज ऑफ अनीमिया, अनीमिया का क्या कारण हो सकता है, blood loss, impairment of a red blood cell formation, ठीक है, यहाँ पर increase destruction of RBC, non function non functioning of bone marrow, या ये ऑप्शन बनाना पड़ेगा ऑल, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कॉज ऑफ अनीमिया, अनीमिया का क्या कारण है, ये मेरा ई ऑप्शन भी देख लेना, ठीक है सभी लोग। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा था कि ब्लड लॉस हो जाए या impairment of a red blood cell formation, destruction आपका मतलब कि जो आरबीसी का जो डिस्ट्रक्शन है वो ज़्यादा हो जाए, या non function in bone marrow, cause of anaemia, ठीक है। बस आराम से सब लोग कमेंट कर देना। ये मैंने एक ऑप्शन बढ़ा दिया, वो यहाँ पर शायद एडिटिंग में चला गया होगा क्योंकि ऑल छोटा सा लिखा होता है, ये सारे चीज़ ऑप्शंस बड़े होते हैं। ठीक, बहुत बढ़िया। देखो अनीमिया बहुत आसान सा है आपका। देखो अनीमिया आप चीज़ एक चीज़ दिमाग में डाल लो, जब भी आपकी चार मिलियन से आरबीसी जो होगी डिक्रीज होगी, देखो चार मिलियन से जब भी आपकी आरबीसी जो होगी डिक्रीज होगी या आपका हीमोग्लोबिन बारह से कम होगा, उस कंडीशन को आप क्या बोलोगे, अनीमिया। अब जब भी ब्लड लॉस होगा तो आरबीसी और हीमोग्लोबिन दोनों कम हो जाएंगे। Impairment of a red blood cell, आपकी आरबीसी कम बनेगी। इंक्रीज डिस्ट्रक्शन ऑफ आरबीसी, आपका जो आरबीसी होगा टूट बहुत जल्दी गया, या non function of a bone marrow, आपका बोन मैरो काम ही नहीं कर रहा था, बोन मैरो काम नहीं करेगा तो क्या होगा भाई, सेल ही नहीं बनेगी, सेल नहीं बनेगी तो अनीमिया होगा। तो यहाँ पर क्या हो जाएगा, all is the correct answer, ठीक है। ठीक, तो यहाँ पर ये चीज़ हाँ सभी लोगों ने ऑल किया, बहुत बढ़िया बात है। ठीक, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है diluting fluid, diluting fluid use for the RBC counting should be isotonic to. अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है जो आपका आरबीसी डाइल्यूटिंग फ्लूइड है, आरबीसी का जो प्लास्टिक अनीमिया दो तीन समझ में नहीं आ रहा जन जो भी ऑप्शन लिखा है आपने, है ना। यहाँ पर अभी मैं क्वेश्चन बता देता हूँ। यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, diluting fluid use for the RBC counting should be isotonic to. अब ये आइसोटोनिक क्यों रखा जाता है, तो यहाँ पर prevention haemolysis, generation of RBC, rouleaux formation या नन ऑफ these. आपका आइसोटोनिक सॉल्यूशन क्यों रखा जाता है? यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है diluting fluid is used for the RBC counting should be isotonic. Parul answer कर रहे हैं डी, जिग्नेश आंसर कर रहे हैं ए, मुकाम सी आंसर कर रहे हैं, और काफ़ी सारे लोग सब अलग अलग आंसर कर रहे हो। फटाफट से यार गाइस, जितने लोग अभी तक वीडियो देख रहे हैं फटाफट से यार वीडियो को लाइक कर दो यार, आपके लाइक से ही तो पता चलता है हम लोग इतना हेल्प कर पा रहे हैं, ऐसी सीरीज ज़्यादा अच्छे से जा रही है या वापस से बैक करें कि सारे मल्टीपल क्वेश्चंस हों उसके अंदर, है ना, तो वो चीज़ें आप बताएं तो उसके हिसाब से काम करें, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है आइसोटोनिक सॉल्यूशन। आइसोटोनिक सॉल्यूशन का क्या काम होता है, आपका ब्लड हमेशा आइसोटोनिक रहता है, ठीक है। आइसोटोनिक मतलब कि जो आपका पीएच बैलेंस है वो सेम का सेम रहने वाला है, है? अगर ये चेंज हो जाए, है ना, जैसे हाइपोटोनिक हो जाए या हाइपरटोनिक हो जाए, सपोज समझो यहाँ पर हाइपो हो सकता है या होगा क्या हाइपर टॉनिक लगा लेना अपने आप, ठीक है, टॉनिक टॉनिक सेम रहेगा, ठीक। अब यहाँ पर आइसोटोनिक के अंदर तो पीएच वो जो चीज़ है, जो आपका प्रेशर है ऑस्मोटिक प्रेशर, वो सब कुछ सेम रहेगा। हाँ बिल्कुल एप्लास्टिक अनीमिया रहेगा, और वो ऑप्शन मैं समझा नहीं था, अभी बहुत अच्छे से लिखा तो समझ गया मैं, इतनी जल्दी पढ़ लिया मैंने, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, जब भी आइसोटोनिक रहेगा तो क्या रहेगा, आपका जो आरबीसी होगी, जैसे आपने ऐसा डायग्राम देखा होगा आरबीसी, और इसको किस में रखते हो आप हमेशा आइसोटोनिक सॉल्यूशन के अंदर।
सॉल्यूशन, ठीक है। जैसे ही आपने हाइपो कर दिया तो हाइपो, हाइपो यहाँ पर क्या हुआ, आपका सॉल्यूट कंटेंट कम हुआ, आरबीसी में पर पानी निकलेगा और क्या करेगा, यहाँ पर जो भी आपका जैसे कंसंट्रेशन है, जैसे कि यहाँ पर कंसंट्रेशन लो थी, यहाँ कंसंट्रेशन हाई थी, तो पानी क्या करेगा, किधर कर वेरी करेगा, मतलब कि आपके आरबीसी के अंदर जाना शुरू हो जाएगा, ठीक। तो वहां पर जैसे ही आपका वाटर फ्लो इम्पेयरमेंट होगा तो आपका आरबीसी का साइज या तो बढ़ेगा या घटेगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या करता है, हीमोलाइसिस से प्रिवेंट करता है। अगर ये फूल गई या ये पतली हो गई, जैसे अगर इसके अंदर पानी गया तो ये क्या होगा, फूल जाएगी, और पानी जैसे ही अंदर गया तो ये क्या होगा, साइज में बड़ी होगी और फट जाएगी। तो वो चीज़ें क्या होगा, नहीं होगी। रूलेक्स फॉर्मेशन आपका आइसोटोनिक सॉल्यूशन नहीं करता है, आइसोटोनिक सॉल्यूशन को मतलब नहीं है रूलेक्स फॉर्मेशन हो रहा है नहीं हो रहा है, ठीक है। वो क्या करेगा, इसको उससे जुड़ने नहीं देगा, ठीक है। तो यहाँ पर क्या होता है, प्रिवेंट हीमोलाइसिस अगर हो रहा है तो वो आपका बचा के रखता है। अब यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है the fluid use for the RBC counting, कौन सा फ्लूइड आप यूज करते हो आरबीसी काउंटिंग के लिए? नहीं नहीं, हाँ देखो यहाँ पर ये पारुल ने लिखा है सर आरबीसी डाइल्यूटिंग फ्लूइड का फंक्शन तो डब्ल्यूबीसी एंड अदर सेल्स को ब्रेक डाउन करना होता है एंड आरबीसी का कल। हाँ देखो आप, आप लोगों ने क्या करा, मैंने आरबीसी डाइल्यूटिंग फ्लूइड का काम नहीं पूछा, मैंने ये पूछा आरबीसी डाइल्यूटिंग फ्लूइड अगर आइसोटोनिक नहीं हुआ, आइसोटोनिक से कुछ और हो गया, हाइपोटोनिक हो गया या हाइपरटोनिक हो गया, तो आपका आरबीसी के ऊपर क्या फर्क पड़ रहा है? तो वहां पर अगर वो आइसोटोनिक नहीं है तो भैया आरबीसी के जो प्रिवेंशन, जो आपकी आरबीसी की मेम्ब्रेन है वो टूट जाएगी, ठीक है। तो आरबीसी की मेम्ब्रेन को आपको बचा के रखना है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि भैया कौन सा फ्लूइड है जो कि आप यूज करोगे किसके लिए, आरबीसी की काउंटिंग के लिए। आरबीसी की काउंटिंग जो भी गिनती गिननी है आपको आरबीसी की, तो उसके लिए कौन सा फ्लूइड यूज करोगे। बहुत ही इंपॉर्टेंट क्वेश्चन हो जाता है क्योंकि आपसे वैकेंसी में पूछा जाता है, ठीक है। या तो आपसे एक ही ऑप्शन पूछा जाएगा डाइस फ्लूइड, बाकी सारे क्या होगा डब्ल्यूबीसी, प्लेटलेट्स, जितने भी आपके फ्लूइड्स हैं उनका नाम होगा, नहीं तो ये दोनों फ्लूइड होंगे डाइस फ्लूइड और हेम्स फ्लूइड, दोनों के दोनों यूज किए जाते हैं किसके लिए, आरबीसी काउंटिंग के लिए। आरबीसी काउंटिंग के लिए यूज करते हैं। डाइल्यूशन फैक्टर होता है वन रेशो टू हंड्रेड, कभी डाइल्यूशन फैक्टर पूछ ले तो याद रखना, ऐसे डायरेक्ट नहीं पूछा गया, ठीक है। बेसिक सवाल था, बढ़िया था, लेकिन आपको नाम याद रखना पड़ेगा। Lower RBC count found in, बढ़िया सवाल, आसान सा। लोअर आरबीसी काउंट किसके अंदर मिलेगा आपको? अनीमिया में, पॉलीसाइथीमिया में, इरिथ्रोसाइटोसिस, हीमोलाइसिस या ऑल ऑफ दीज या नन ऑफ दीज। हीमोलाइसिस तो क्यों ही होगा, मतलब ये तो यहाँ पर गलत, ठीक है। ऑप्शन वो चार ही होंगे आपके पास, ये नन भी हटा सकते हो आप, ठीक है। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि lower RBC count found in, तो यहाँ पर आपका ऑप्शन आ रहा है A anaemia, polycythaemia, D option ये मान लेना, या अब इसको सी कर देता हूँ मैं और इसको डी कर देता हूँ, ठीक है।
हाँ, बहुत बढ़िया आंसर तो तुम लोगों को बहुत बढ़िया से पता है। ये चीज़ें बेसिक सवाल है, बस गलत मत कर देना। फटाफट से चलते हैं आगे। अनीमिया के अंदर आपको पता है, दोबारा से मेंशन कर देता हूँ, चार मिलियन से जो आरबीसी होती हैं आपकी वो कम हो जाती हैं और हीमोग्लोबिन जो है वो बारह। ठीक, आसान सवाल था ये, सवाल अच्छा है, इंपॉर्टेंट सवाल है, इसको भैया मार्क कर लेना, ठीक है। इस पर इंपॉर्टेंट लिखा है, वो सच्ची में आपके लिए बहुत हेल्पफुल होने वाला है। तो उन चीज़ों को देखो संभाल के जब चीज़ें याद करोगे तो काम बहुत अच्छा रहेगा आपका। यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है on Neubauer's chamber platelets are count in. अब अगर आपसे पूछा जा रहा है जो आपका न्यूबोर्स चेम्बर है, Neubauer's chamber, on a Neubauer's chamber platelets are count in, platelets आप किन स्क्वायर्स के अंदर काउंट करते हो जल्दी से। ये न्यूबोर्स चेम्बर आपका देखा हुआ होगा ऐसा, अभी मैं आपको फोटो भी दिखा दूंगा, ठीक है। ये न्यूबोर्स चेम्बर होता है, इसके अंदर ऐसा ही ऐसा होता है, इसके अंदर यहाँ पर डब्बे बने हुए होते हैं, एक दो तीन चार, हाँ ऐसे ये चार होते हैं और यहाँ पर पांच बने हुए होते हैं, एक दो तीन चार पाँच, ऐसे। तो आप किसके अंदर, आप किसके अंदर गिनते हो, किसको, प्लेटलेट्स को। देखो प्लेटलेट्स गिननी है, प्लेटलेट्स और आरबीसी, प्लेटलेट्स और आरबीसी को आप एक जैसा गिनते हो, ठीक है, और बस फ्लूइड अलग यूज़ करोगे, डाइल्यूटिंग फ्लूइड अलग यूज़ करोगे, ठीक है। अब यहाँ पर जैसे अगर ये जैसे बेसिक डायग्राम था, अगर न्यूबोर्स चेम्बर का डायग्राम दिखाऊं तो न्यूबोर्स चेम्बर का डायग्राम ये है, ठीक है। तो यहाँ पर क्या हो रहा है, ये देखो, ये आपको ये जो जोन नजर आ रहा है ना इस डायग्राम के अंदर, ठीक, ये सब क्या है आपका डब्ल्यूबीसी काउंटिंग के लिए, एक दो तीन चार, यहाँ पर एक दो तीन चार है ना, और ये एक दो तीन चार, इस टोटल के अंदर आपको ऐसे चार डब्बे दिख रहे हैं, एक ये एक हो गया, ये दो हो गया, ये तीन हो गया, ये चार हो गया। ये चारों के अंदर जब आप एन, जो चारों के अंदर कुछ काउंट करोगे उसको बोलोगे एन नंबर ऑफ डब्ल्यूबीसी, ठीक है। और आप जब भी क्या करोगे, ये आरबीसी का आपको दिखाई दे रहा है, ये जो डब्बा है इसके अंदर भी एक ये वाला स्क्वायर, एक ये वाला स्क्वायर, एक ये वाला स्क्वायर, एक ये वाला स्क्वायर और एक ये सेंटर का स्क्वायर, ठीक है। तो आपको क्या होता है, इसके अंदर काउंट करना होता है, हाँ ठीक है। तो इसके अंदर जब काउंट करोगे तो वो आरबीसी और प्लेटलेट्स के लिए आप काउंट करोगे, ठीक है। तो यहाँ पर आपको क्या दिख रहा था, न्यूबोर्स चेम्बर प्लेटलेट्स ये पूछे जा रहे थे काउंटिंग, तो पांच आरबीसी स्क्वायर्स के अंदर आप क्या करोगे, काउंट करोगे। आठ के अंदर तो कभी करते ही नहीं हो, डब्ल्यूबीसी के लिए आप चार में करते हो, जिसको ये कंफ्यूजन रहेगा कि यार डब्ल्यूबीसी वाले में करते हैं या आरबीसी में करते हैं तो वो कंफ्यूज हो सकता है। लेकिन अगर आप यूज़ कर रहे हो, जब भी देखो बेसिक फंडा है, जब भी प्लेटलेट्स काउंट कर रहे हो तो आप क्या कर रहे हो, आरबीसी पिपेट यूज़ कर रहे हो, आरबीसी पिपेट यूज़ करते हो किसके लिए, प्लेटलेट्स काउंट के लिए। और जब भी आरबीसी पिपेट यूज़ कर रहे हो तो आपने पता है आरबीसी वाली जगह पे ही काउंट करना है।
ठीक है, तो यहाँ पर क्या हो गया, आरबीसी के लिए आप यूज़ करते हो। चलते हैं अगले सवाल पे। अगला सवाल बहुत ही आसान, नॉर्मल प्लेटलेट्स काउंट रेंज, आपकी प्लेटलेट्स की रेंज कितनी होती है? अगर आपने काउंट कर ली प्लेटलेट्स तो आपकी नॉर्मल रेंज कितनी आएगी? ठीक है, तो यहाँ पर ऑप्शन वही डेढ़ लाख से चार लाख या वो पचास हज़ार से लेकर तीन लाख और दो लाख तीस हज़ार से लेकर छः पॉइंट पाँच लाख या नब्बे हज़ार से लेकर पाँच लाख। उस सेंट्रल लार्ज स्क्वायर के पांच ही पैरामीटर काउंट करते हैं, फिर अपन उसी को मल्टीप्लाई कर लेते हैं ना, तो वो क्या होता है कि आपका टोटल काउंट हो जाता है। ठीक है, बहुत सही बहुत सही, ऐसे ही सभी लोग आंसर किया करो फटाफट से। यहाँ पर आपसे प्लेटलेट्स का काउंट पूछा जाता है, बड़ा आसान सा सवाल जो कि आपको याद हो गया होगा। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल पे। हाँ, ये बढ़िया सवाल है, name the method used for the estimation of platelets count. कौन कौन सा मेथड है जिससे आप प्लेटलेट्स का काउंट कर सकते हो? ठीक है, तो यहाँ पर रेस इक्रेल मेथड बोलते हैं इसे, इक्रेल है ना, staining slide for the routine estimation, rough estimation है ना, रफ एस्टिमेट कर लो या तो स्लाइड को स्टेन करके, या बोथ रैक्स मेथड भी और स्लाइड मेथड भी, या नन ऑफ these, इनमें से कोई नहीं। देखो यहाँ पर सब आंसर ज़्यादातर लोग सी कर रहे हैं, कुछ लोग बी कर रहे हैं ना। देखो दोनों के अंदर आसान सा तरीका है, आपका प्लेटलेट्स काउंट करनी है आपको, प्लेटलेट्स। अब पहले सबसे तो सेकंड मेथड की बात करते हैं जिसका आंसर तो मोस्टली प्रोबेबल लोग दे ही रहे हैं। देखो यहाँ पर क्या हो रहा है, staining of slide and rough estimation. जब भी आप पीबीएफ बनाते हो, पीबीएफ पेरिफेरल ब्लड फिल्म है ना, पेरिफेरल ब्लड फिल्म सबको पता होगी ये बात। तो यहाँ पर क्या होता है, आपकी ये ऐसे टंग शेप की आती है, इसको अगर इस पोर्शन को जूम करें तो जब भी आप ऐसे जूम करके अगर बनाओगे तो आपको क्या दिखाई दे रही होगी भाई, आरबीसी, ठीक है, आरबीसी।
कुछ एक आध आपको ऐसे इसी के बीच में कुछ नज़र आ सकती है डब्ल्यूबीसी, जैसे अगर न्यूक्लियस ही नज़र आ रहा होगा ज़्यादातर तो वो ऐसे जैसे डार्क न्यूक्लियस आ गया है, कुछ भी हो गया, ठीक है। और इस पेन से बना रहा हूँ जो, अगर आपको ऐसे आरबीसी के हाफ शेप का एग्रीगेशन नज़र आता है ना कहीं पे भी, जितनी बड़ी आरबीसी से उसका आधा शेप, आरबीसी से आधा शेप है ना, तो वो सारा क्या हो गया आपका रफ एस्टिमेशन हो गया भैया किसका, प्लेटलेट्स का। स्लाइड स्टेनिंग करी आपने और आपने एक अंदाजा लगा लिया कि इतने जोन के अंदर इतनी प्लेटलेट्स दिख रही हैं, तो पूरे जोन के अंदर आपकी प्लेटलेट्स होंगी। जैसे आरबीसी से आपको हाफ ऑफ नंबर दिख रही है, जितनी आरबीसी थी उसका हाफ ऑफ नंबर आपको आसपास दिखाई दे रहा है, तो आपको अंदाजा लग जाएगा कि हाँ यार यहाँ इस सैंपल के अंदर प्लेटलेट्स है। और रेस एक्ट, इसको हटा दे, यहाँ पर देखो, यहाँ अगर अपन ए ऑप्शन की बात करें रेस एक्रेल मेथड की, तो इसके अंदर क्या होता है, आपका एक चेम्बर होता है, चेम्बर का ही नाम होता है ऐसा, तो इसके अंदर चेम्बर के अंदर ऐसे लाइन खींची हुई है, ठीक है, जैसा आपका न्यूबोर्न चेम्बर होता है ना, बिल्कुल सेम टू सेम वैसा का वैसा ही चेम्बर होता है। अब इस चेम्बर के अंदर क्या होता है ना, आपको प्लेटलेट्स अब गिनना आसान हो जाएगा। आपका क्या होगा, ऐसा फ्लूइड यूज करोगे आप, इसका एक्रेल फ्लूइड ही होता है, ये जो सेम नाम है वैसा का वैसा ही आपका फ्लूइड आता है, ठीक है, रेस एक्रेल फ्लूइड। अब वो सेम टू सेम फ्लूइड आप यूज करोगे सैंपल के साथ, और उसमें क्या होता है ना, आपकी आरबीसी वगैरह नहीं दिखती है, प्लेटलेट्स। अब जो भी चीज़ डब्बों के अंदर पड़ी है उनको गिनना आसान है, तो आप क्या करोगे ऐसे करके, जैसे पहले डब्बे में नहीं है, दूसरे डब्बे में क्या है एक है, तीसरे डब्बे में दो है, दूसरे डब्बे में दो हैं, तो ऐसे करके आप जब भी डब्बों के अंदर टोटल करोगे तो वो आपको समझ में आ जाएगा, ठीक है। तो ये दोनों चीज़ें आपकी काउंटिंग करने के लिए, यहाँ पर बस रफ एस्टिमेशन लगता है कि लगभग इतनी होंगी, यहाँ पर काउंटिंग हो जाती है आसानी से क्योंकि डब्बे बने हुए हैं, डब्बों के अंदर कोई भी चीज़ होती है तो उन्हें काउंट करना आसान रहता है। तो दोनों के दोनों मेथड आप किसके लिए यूज़ कर सकते हो, प्लेटलेट्स काउंटिंग के लिए, ठीक है। अब समझ में आ गए दोनों मेथड। हाँ, रूटीन की स्लाइड सबको देखनी आनी चाहिए, जो पीबीएफ बनती है आपकी, इन केस अगर आप लोग कहीं पे भी काम करते हो तो पीबीएफ देखना सीख लो। पीबीएफ से बहुत सारे क्वेश्चन सॉर्ट हो जाते हैं पहली बात तो, और दूसरी चीज़ जैसे पीबीएफ से क्वेश्चन भी हो जाएंगे और दूसरा आपको बहुत सारी नॉलेज रहेगी पीबीएफ की, ठीक है। ये क्वेश्चन आपका अच्छा सा है, अरेंजमेंट का क्वेश्चन है, ठीक है। यहाँ पर आपसे क्या पूछा जा रहा है, arrange the following stage of RBC formation. जो भी आपका आरबीसी फॉर्मेशन हो रहा है उसकी स्टेज को अरेंज करना है आरबीसी फॉर्मेशन का। इन्होंने दे दिया पहला अर्ली नॉर्मोब्लास्ट, सेकंड दे दिया intermediate normoblast, C option reticulocyte, late normoblast या प्रो नॉर्मोब्लास्ट। और यहाँ पर आपके लिखा हुआ है जो भी आपका ई पहले आ रहा है तो ई लिख दो, ए पहले आ रहा है तो ए लिख दो, बी या सी या डी, ऐसे करके आपको आंसर करना है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि प्रितेश आंसर कर रहे हैं।
ठीक, रितेश आंसर कर रहे हैं ए, रावण आंसर कर रहे हैं ए, शिवम आंसर कर रहे हैं डी। मतलब अच्छा खासा क्वेश्चन है ये, टाइम टेकिंग क्वेश्चन है थोड़ा सा, तो अच्छे से देख लेना और फिर आंसर करना। बस क्या होगा कि ये क्वेश्चन देखो आसान है, सब लोगों ने क्या पढ़ा हुआ है, इरिथ्रोपोइसिस पढ़ा हुआ है। किससे क्वेश्चन मिलेगा आपको, इरिथ्रोपोइसिस से, ठीक है। इरिथ्रोपोइसिस में आपको सबको आंसर मिल जाना इसका, लेकिन बस आपको सीक्वेंस लगाना आना चाहिए। अब देखो एक तो तरीका है कि आप पूरे तरीके से करो, जैसे कि आपने यहाँ पर देखना शुरू किया कि आपका सबसे पहले आपका क्या होता है, हीमोसाइटोब्लास्ट, जो कि ऑप्शन में नहीं है। फिर आपका क्या आ रहा है भैया यहाँ पर प्रो इरिथ्रोब्लास्ट, तो आपने इसको दे दिया नंबर एक। फिर आपने देखना शुरू किया कि क्या प्रो के बाद क्या आता है, अर्ली नॉर्मोब्लास्ट, ठीक है। फिर अर्ली के बाद क्या आता है, इंटरमीडिएट नॉर्मोब्लास्ट, इंटरमीडिएट नॉर्मोब्लास्ट के बाद आता है लेट नॉर्मोब्लास्ट, और लेट के बाद आता है आपका रेटिकुलोसाइट, और रेटिकुलोसाइट के बाद क्या आता है आरबीसी, मतलब कि इरिथ्रोसाइट है ना। और इससे पहले क्या आ रहा था, हो हीमोसाइटोब्लास्ट। यही सारे सात के सात स्टेप लिख दिए मैंने, है ना। अब यहाँ पर आपको ऑप्शन मैच करना है, तो अब यहाँ पर देख लो सबसे पहले क्या आना चाहिए, ई, तो ई आ गया, फिर ए आना चाहिए, ए आ गया, फिर बी आ गया, सी आ गया, डी आ गया। अब इसी को तेज करने का तरीका, हाँ इसी को तेज करने का तरीका क्या है, आपको पता है सबसे आखिरी में क्या आएगा, आरबीसी आएगा, और उससे पहले क्या आएगा, रेटिकुलोसाइट आएगा, ठीक है। ये तरीका बहुत तेज करने का। आपने यहाँ पर देखा रेटिकुलोसाइट आरबीसी है नहीं या इरिथ्रोसाइट है नहीं, तो रेटिकुलोसाइट सबसे आखिरी में आएगा। यहाँ पर आप चेक कर लो सबसे आखिरी में सी ऑप्शन कौन सा है। आप या तो ऐसे देख सकते हो सबसे पहले ई आ रहा है तो इन दो में ही ई था, इन दो में ए था, फिर बी था, फिर सी था। अब ये सी डी में फर्क था तो आपको ये सी मैच करना पड़ेगा, ठीक है। तो उस चीज़ से भी ये जैसे मतलब कि जो फास्ट एग्जाम के अंदर आपको हेल्पफुल रहेगा कि आप आखिरी के अंदर मैच करो या शुरुआत के अंदर मैच करो, ठीक है। यहाँ पर आपसे अगला सवाल पूछा जा रहा है, what are the feature of pronormoblast. अब आपसे बन रहा है प्रोनॉर्मोब्लास्ट जो आपकी सेल बनी उसका फंक्शन, उसका जो फीचर है वो क्या है, ठीक है। तो यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है प्रोनॉर्मोब्लास्ट जो है उसका साइज 12 से 20 माइक्रोमीटर का है, large and round nucleus with a several nuclei, बिल्कुल सेवरल न्यूक्लियाई होते हैं प्रोनॉर्मोब्लास्ट के अंदर। पेरीन्यूक्लियर हेलो, मतलब जो उसका पेरीफेरीज होती है न्यूक्लियस की वो हेलो होती है, चमकदार होती है, rounded by the rim and deep basophilic. अब वो क्या होता है, राउंडेड रिम लाइक होता है, और डीप बेसोफिलिक मतलब कि जो बेसोफिल होता है ना आपका वो पर्पलिश कलर का होता है या ब्लैकिश ब्लूइश पर्पलिश है ना, तो वो डार्क कलर होते हैं सारे साइटोप्लाज्म के अंदर। और यहाँ पर ऑल ऑफ दीज लिखा हुआ है, तो ठीक है, यहाँ बहुत बढ़िया आंसर कर रहे हो, तो मैं नहीं तो बता भी देता हूँ आंसर क्या होगा इसका, ऑल होगा।
ठीक है, तो यहाँ पर आंसर क्या होगा, ऑल होगा। देखो पढ़ते जाओ सीक्वेंस, आपको पता है आपको प्रो नॉर्मोब्लास्ट है, साइज बड़ा ही होगा बारह से बीस, बिल्कुल इन्होंने बहुत ज़्यादा एवरेज दिया, आप पर सोलह से बीस भी हो सकता था, है ना। तो यहाँ पर हो गया। यहाँ पर आप अगर अगला देखो तो अगला क्या है, large and round nucleus with the several nuclei, बिल्कुल राउंड न्यूक्लियाई होता है, सेवरल न्यूक्लियाई भी होते हैं। प्री न्यूक्लियर जो होता है आपका साइड का जो एरिया है वो चमक रहा होता है, ठीक है, राउंड बाय द रिम और डीप बेसोफिलिक साइटोप्लाज्म, बिल्कुल गोल बनता है और जो उसकी साइड की जो होती है वो बेसोफिलिक होती है। और यहाँ पर क्या पूछा जा रहा है, ऑल, तो यह आपका क्या पता है आपको, all of these is the right answer, ठीक है। अब अगर यहाँ पर देखा जाए तो ये आपका स्टेप है, ठीक है, ये आपका वहाँ से भी आप देख सकते हो कि आपका प्रो इरिथ्रोब्लास्ट बन रहा था, ये मेगा कैरियोसाइट आपका जो सेल था जो कि जर्मिनेट कर रहा था। अब प्रो इरिथ्रोब्लास्ट की अगर बात करी जाए, एक एक सेल का आपको फीचर पता होना चाहिए कि अर्ली नॉर्मोब्लास्ट कैसा होगा, इंटरमीडिएट कैसा होगा, कहाँ पर न्यूक्लियस होगा, कहाँ पर नहीं होगा, ठीक है, सब चीज़ें आप याद कर लोगे तो ज़्यादा अच्छा रहेगा। यहाँ पर देखो एक चीज़ सीख लेना कि ये बोन मैरो जो है ना, बोन मैरो शायद दिख नहीं रहा हो तो मैं लिख देता हूँ, बोन मैरो, बोन मैरो के अंदर कितना लगता है, तीन वीक, ठीक है, तीन वीक। और यहाँ पर लगता है ये जो आरबीसी जो पेरिफेरल ब्लड फिल्म के अंदर आ गई, आपका कौन सा स्टेप, ये दो स्टेप, ये क्या हुआ आपका, जो भी आप पीबीएफ बना रहे होगे ना, पीबीएफ, तो पीबीएफ के अंदर आपको ये दोनों सेल दिखेंगी और ये जो आरबीसी की लाइफ है वो आपकी पूरी थ्रू आउट जितना लाइफ स्पैन है उतना का उतना रहता है फिर, ठीक है ना। ये दोनों आपको पेरिफेरल ब्लड में मिलेंगी। तो ये तीनों के तीनों सेम सेम से नाम है, कहाँ पर न्यूक्लियस है कहाँ पर नहीं है आपको याद करना पड़ेगा। अब ये प्रो, ये आप देख रहे हो होलो बेसोफिलिक गोल होता है, सर्कुलर होता है, ठीक है। तो ऐसे कैसे ही आपको स्टेज याद रखनी पड़ेगी, ठीक। यहाँ पर पूछा जा रहा है what are the feature of earlier normoblast. आप सेम टू सेम वही अर्लियर नॉर्मोब्लास्ट का आपसे उससे आगे वाले का पूछ लिया, तो उससे आगे वाला जो है उसका साइज थोड़ा छोटा रहा होगा, तो साइज क्या है दस से सोलह माइक्रोमीटर, ये माइक्रो है, है ना, माइक्रोमीटर। यहाँ पर क्या बोला जा रहा है अगला option, large nucleus with a deep stain nucleoid disappear. अब जो आपका जो न्यूक्लियस होता है वो लार्ज होता है, ठीक है। आप आपसे पूछा जा रहा है क्रोमेटिन कॉर्कोसिस, जो आपका क्रोमेटिन जो ऐसे होता है ना धागा नुमा ऐसे स्ट्रक्चर बनता है, ठीक है, ऐसा, और या ऑल ऑफ दीज। तो आपको क्या है सबका फीचर पता होना चाहिए जो भी सेल्स हैं। अब ये क्या हुआ, normo early normoblast, pro pro erythroblast के बाद बनेगी अर्ली नॉर्मोब्लास्ट। अर्ली नॉर्मोब्लास्ट का क्या साइज होगा, कैसा होगा, डीप स्टेन होगी नहीं होगी, कार्टव्हील स्ट्रक्चर बनेगा नहीं बनेगा, तो वो सारी चीज़ें आपको पढ़नी पड़ेगी। जो भी आपका जो पूरा जब भी आपका क्या होता है इरिथ्रोपोइसिस पढ़ाया है तो इरिथ्रोपोइसिस के अंदर सारे सीक्वेंस पढ़ाए, सारे सीक्वेंस के जो जो टाइप बनते हैं वो सब आपको बताया हुआ है, ठीक है। हाँ, तो यहाँ पर क्या होगा, ऑल ऑफ दी, सबका सब क्रोमेटिन कोरकोसिस बनते ही है वहाँ पर, तो वो सारा का सारा आपका बनेगा एज इट इज।
हाँ, यहाँ पर आपसे वैसा ही सवाल, आपको देखो ये चीज़ें याद कर लेना, सारे सीक्वेंस से अगर क्वेश्चंस याद ही कर लोगे तो भी आसान हो जाएगा। यहाँ पर पूछा जा रहा है what is the feature of a late normoblast, late normoblast का फीचर क्या है, ठीक है। अब ये सबसे आखिरी में बन रहा है, साइज आठ से दस माइक्रोमीटर, स्मॉलर न्यूक्लियस, अब इसका न्यूक्लियस स्मॉल होता है कि नहीं होता है ये सोचना पड़ेगा आपको। एसिडोफिलिक साइटोप्लाज्म, एसिडिक होता है या बेसोफिलिक होता है, तो वो कन्वर्ट होता जाता है बेसिक से एसिडिक साइटोप्लाज्म के अंदर, या ऑल ऑफ these. बहुत सही, बहुत सही, ठीक है। ये बेसिक है आपका। ये जो तीन ही सेल के जो डायग्राम थे, जो डायग्राम मैंने एक दिखाया था ना आपको, सेम टू सेम वैसा का वैसा ही डायग्राम सबके साथ होगा अटैच, जिससे आप क्या करो सबका सब देख पाओ। फीचर ऑफ ए रेटिकुलोसाइट, आपका रेटिकुलोसाइट कैसा होता है, तो आपका रेटिकुलोसाइट है सबसे आपका सेकंड लास्ट स्टेज है। ये देखो, ये एक इंपॉर्टेंट चीज़ है, रेटिकुलोसाइट जो है आपका पीबीएफ पेरिफेरल ब्लड के अंदर है, पेरिफेरल ब्लड में है। ये काफ़ी बार कंफ्यूजन हो जाता है कि बोन मैरो के अंदर था कि आपका ब्लड के अंदर था, तो आपका क्या होता है भाई, ये ब्लड के अंदर होता है। अब रेटिकुलोसाइट का क्या फीचर है, इसके अंदर फ्लैट नॉन न्यूक्लिएटेड होती है, मतलब कि चपटी हुई होती है बिल्कुल सेल, यह डिस्क शेप की होती है, लार्जर देन आरबीसी, आरबीसी से बड़ी होती है, या ऑल ऑफ these. ठीक है, यहाँ पर आपसे रेटिकुलोसाइट के बारे में पूछा जा रहा है कि भाई फ्लैट होती है, नॉन न्यूक्लिएटेड। अब यहाँ पर जो रेटिकुलोसाइट की बात करी जाए तो यहाँ पर क्या होता है, रेमिनेंट्स ऑफ आरएनए होते हैं, रेमिनेंट्स ऑफ आरएनए, रेमिनेंट्स का मतलब होता है कुछ पार्ट, कुछ पोर्शन, समथिंग, है ना, समथिंग, कुछ फाइबर्स आपके जो होते हैं वो आपको दिखते हैं, और आरबीसी से बड़ी है। दो चीज़ें देख सकते हो आप, डिस्क शेप की तो रहेगी रहेगी और आरबीसी से बड़ी है। अगर दो ऑप्शन भी अगर आपको आते हैं तो आपके लिए करना आसान रह जाता है। ठीक है, तो ये चीज़ समझ में आ गई आपको। जाते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल पे, फटाफट से इस सवाल का सभी लोग आंसर करेंगे। What is the average size of normal RBC? All की बारिश के बाद सवाल बदल गया है। ठीक है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है कि what is the average size of a normal RBC. देखो वो था फीचर, देखो मैं नहीं चाहता था कि सवाल के अंदर कंफ्यूजिंग हो, आपको ये तीनों सवाल चारों सवाल याद कर लेना। अब जब भी आप ये इन चीज़ों को देखोगे तो आपको पता होगा। अब एग्जामिनर कुछ भी बदल दे इसमें, वो छोटा न्यूक्लियस कर देगा तो आपने तो याद करके रख रखा है कि बड़ा होता है भाई, ठीक है। तो अगर वो चेंज करता है तो आपको समझ में आ जाएगा, नहीं करता है तो बढ़िया बात है ही। तो ऑल की बारिश सही, लेकिन तीनों के तीनों जो चारों ऑप्शन के अंदर ऑल बन रहा था तो वो सब याद कर लेना, अच्छे से कर लेना, है ना। वो चीज़ें देखो मिस मत करना क्योंकि वो आपके लिए दिक्कत हो जाए बाद में।
क्योंकि आपसे हर एक सेल का फीचर पूछा गया है, ऐसा नहीं है कि आपको कोई भी सेल का फीचर छोड़ दिया जाएगा, ठीक है। तो यहाँ पर ऑन एन एवरेज पूछा जा रहा है, देखो एवरेज साइज पूछा जा रहा है, ऐसा नहीं है जैसे कि कुछ लोग 7.2 लिख के दे रहे हैं, भाई सबको पता है 7.2 है, ठीक है, लेकिन एवरेज जब भी पूछा जाएगा तो कुछ बड़ी भी होंगी कुछ छोटी भी होंगी, तो उसका एवरेज 7 निकल के आएगा, ठीक है। तो यहाँ पर 7 माइक्रोन होगा, बहुत आसान सा सवाल था। चलते हैं यहाँ पर अपने अगले सवाल पे, what is the life span of RBC? RBC का लाइफ स्पैन कितना है, ठीक है, ठीक है, आरबीसी का लाइफ स्पैन कितना है, यहाँ पर आपसे पूछा जा रहा है लाइफ स्पैन ऑफ आरबीसी। तो आपका ऑप्शन आ रहा है वो कितना है, 120 दिन, 145 दिन, 8 दिन या 10 दिन। बहुत बढ़िया यार, ऐसे ही भौकाल मचाओ फटाफट से। बहुत सही, बहुत सही भाई। आरबीसी का जो लाइफ स्पैन है वो कितना है आपका, 120 दिन। 120 दिन आपका आरबीसी का लाइफ स्पैन होता है। तो आरबीसी 120 दिन तक रहती है, उसके बाद स्प्लीन के अंदर जाएगी, स्प्लीन के अंदर किल हो जाएगी। प्लेटलेट्स का कितना होता है? प्लेटलेट्स का आपका होता है चार, सात, सात से दस दिन का जो आपका डे, ये आपका प्लेटलेट्स का लाइफ स्पैन होता है, ठीक है। और अगर बात करी जाए डब्ल्यूबीसी की, तो डब्ल्यूबीसी में वेरी करता है अलग अलग टाइम से, है ना, ठीक। तो आपका प्लेटलेट जैसे ये 8 दिन भी लिखा है तो 7 से 10 दिन के बीच में आपका फिट हो जाता है। हाँ ठीक है, तो thank you so much guys for watching this video. ऐसे ही अपन क्लास करते रहेंगे, बस आप लोग जुड़े रहें, साथ में नोटिफिकेशन बेल को ऑन रखें, जो भी वैकेंसीज वगैरह आएंगी उनके बारे में भी डिस्कस करेंगे अपन लोग। तो ऐसे ही यार क्लास को देखते रहा करें और शेयर कर देना अपने दोस्तों के साथ जिन्होंने अभी तक क्लास नहीं देखी है। Bye bye, take care.